नमस्कार दोस्तों, CSC VLE HELP में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में बात करने वाला हूँ, मैं बताने वाला हूँ आपको कि जीवन प्रमाण या फिर डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट यानी डीएलसी के नए सॉफ्टवेयर को आप कैसे डाउनलोड करेंगे। जी हाँ, जैसा कि आप सबको पता है कि जीवन प्रमाण यानी डिजिटल लाइफ सर्टिफिकेट का नया सॉफ्टवेयर आ चुका है, जिसका वर्जन है digital life certificate system version 4.0.10। तो इस नए सॉफ्टवेयर को कैसे डाउनलोड करेंगे ये हम जानेंगे इस वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले क्या करना है कि हमें एक वेबसाइट पे चले जाना है जिसका यूआरएल है Jeevan Pramaan dot G O V dot in. Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से डायरेक्टली आप इस वेबसाइट पे जा सकते हैं। और यहाँ पे ऊपर ही जो मेन्यू दी, दी हुई है उस पर आपको डाउनलोड का ऑप्शन एक मिल जाएगा, डाउनलोड का एक मेनू मिल जाएगा, आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे download application for Windows and Android operating system ये आ जाएगा। इसे स्क्रॉल करके थोड़ा सा अगर आप नीचे चले जाएंगे तो यहाँ पे आपसे ईमेल आईडी और कैप्चा मांगेगा, ठीक है। तो आपको अपनी कोई भी ईमेल आईडी डाल देनी है उस पर और ये कैप्चा डाल देना है, ठीक है। फिर आप जैसे ही अग्री टू डाउनलोड पर क्लिक करेंगे, आपने जो ईमेल आईडी दे रखी है उस पर एक ओटीपी जनरेट होगा, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, आपके मेल पे चले जाना है। अब ये ओटीपी जनरेट होने में कभी-कभी थोड़ा टाइम ले लेता है, कभी एक से दो मिनट तक भी लग जाता है। आपको वेट कर लेना है और या ये भी चेक कर लेना है कि कभी-कभी ये इनबॉक्स में ना आके इस स्पाम फोल्डर या फिर ऑल मेल में जाके भी आपको चेक कर लेना है ताकि मेल प्रॉपर से दिख जाए आपको, ठीक है। अब क्या करना है कि इस ओटीपी को आपको यहाँ पे डाल के सबमिट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे दो ऑप्शन आपके सामने चले आएंगे, एक फॉर विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम और दूसरा है फॉर मोबाइल ऐप। अगर आप इस एप्लीकेशन को मोबाइल में चलाना चाहते हैं तो आप एंड्रॉयड ऐप डाउनलोड करेंगे, अगर आप पीसी या लैपटॉप में चलाना चाहते हैं तो आप विंडोज़ ओएस डाउनलोड करेंगे, ठीक है। अब जैसे ही आप इस पर डाउनलोड जीवन प्रमाण एप्लीकेशन पर या सॉफ्टवेयर पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरह से ऊपर आपको देखने को मिल जाएगा, download link has been sent on your mail ID. तो ये जो डाउनलोड लिंक है ये आपको मेल पे चली जाएगी, यहाँ पे डायरेक्टली आप डाउनलोड नहीं कर पाएंगे। तो अब क्या करना है कि आपको फिर से मेल पे आ जाना है और यहाँ पे ऊपर ही जैसा आपको दिख रहा है डाउनलोड लिंक बोल के जीवन प्रमाण का एक मेल आ गया है, ठीक है। अब इस मेल को जैसे ही हम ओपन करेंगे, यहाँ पे हमें दो लिंक मिलता है, दोनों लिंक सेम ही है, ठीक है। अब इस लिंक पे क्लिक करके हम क्या करेंगे, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे, ठीक है। जैसे हम लिंक पे क्लिक करेंगे एप्लीकेशन ऑटोमेटिक डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। अब ये लिंक जो है वो लिमिटेड पीरियड के लिए एक्टिव रहता है, तो अगर आप मेल आने के पाँच से दस मिनट बाद अगर कोशिश करेंगे तो हो सकता है कि आप इसे डाउनलोड ना कर पाएँ। तो आपको क्या करना है कि वापस से फिर प्रोसेस को फिर से रिपीट करना है और दोबारा से ये जो डाउनलोडिंग लिंक है इसे आपको जनरेट करना है। फिर आपको क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। जैसे ही डाउनलोड हो जाएगा फिर आपको डाउनलोड वाले फोल्डर पे चले जाना है और उस पर जो एप्लीकेशन है राइट क्लिक करके एक्सट्रैक्ट कर लेना है और यहाँ से जाके आप उसे इंस्टॉल कर पाएंगे। तो इंस्टॉल कैसे करना है और कैसे इसका ड्राइवर इंस्टॉल करेंगे, आरडी सर्विस इंस्टॉल करेंगे, ये हम जानेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। दोस्तों ये रहा एक छोटा सा वीडियो जहाँ पर मैंने आपको बताया कि जीवन प्रमाण का नया जो एप्लीकेशन है उसे आप कैसे डाउनलोड करेंगे। तो आशा करता हूँ वीडियो मेरा आपको अच्छा लगा होगा, पसंद आएगा तो प्लीज़ से लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। तब तक के लिए नेक्स्ट, जय हिंद, जय भारत।